तो जो अभी टॉपिक शुरू होने वाला है वो है पेरोल। और पेरोल के अंदर आज जो भी करेंगे हम टोटली प्रैक्टिकल करेंगे टैली के ऊपर, कोई थ्योरी वर्क नहीं होगा। ऑलरेडी मैं आपको थ्योरी वर्क बता चुका हूँ, एक एक चीज एक्सप्लेन कर चुका हूँ कि क्या चीज कौन सी होती है, चाहे भले उसमें कैटेगरी हो, चाहे ग्रुप हो, चाहे एम्प्लॉय हो, चाहे पे हेड्स हो। आज टैली पर ये सारी चीजें सारी की चीजें कैसे परफॉर्म की जाती हैं वो सारा का सारा एक्सप्लेन करेंगे। तो सबसे पहले आपको पता है कि आपने कंपनी क्रिएट करनी होती है और कंपनी क्रिएट करने के बाद आपने सबसे पहली चीज पेरोल को अनेबल करना होता है, ठीक है, जिसके लिए आप F11 की को यूज करते हैं। आपने F11 की यूज की, यूज करने के बाद दूसरा फीचर आता है आपका कि आप अकाउंटिंग फीचर को क्लिक करें। क्लिक करने के बाद <clears throat> यहाँ पर आपका आता है कि मेंटेन पेरोल, जो आपका ये वाला पार्ट आता है। यहाँ पर आपको दो चीजें यस करनी होती हैं। पहला होता है कि मेंटेन पेरोल को आप अनेबल करें और दूसरा होता है कि maintain more than one payroll को भी यस करें। आई रिपीट, पहला होता है मेंटेन पेरोल और दूसरा होता है मोर देन वन पेरोल। इसको यस करने के बाद आपने इस विंडो को सेव कर देना होता है, देन सेव, ठीक है। जब ये विंडो आपकी सेव हो जाती है, इसके बाद आप चाहें तो यहाँ पर आकर स्टेचरी एंड टैक्सेशन को एंटर करके यहाँ पर भी आप अपनी स्टेचरी को अनेबल कर सकते हैं, ठीक है। दो चीजें और आ जाती हैं हमारी, जो कि मैंने बताया यहाँ पर कि आप अनेबल पेरोल स्टेचरी जब आप पे हेड बना रहे हैं तब भी कर सकते हैं और आप शुरू में भी इसको यस कर सकते हैं। एंटर किया, देन यस, और यहाँ पर सारी डिटेल फिल करने के बाद आप सिंपल एंटर कर देंगे, एंटर, देन ये विंडो सेव होगी आपकी। तो देखिए आपके सामने अभी जो ऑप्शन आ चुका है हमारे पास वो पेरोल का आ चुका है, पेरोल इन्फो आपके सामने प्रेजेंट हो चुका है। तो सबसे पहले हम पेरोल इन्फो पर एंटर करते हैं और सबसे पहली चीज बनाते हैं हम एम्प्लॉय कैटेगरी। देन क्लिक किया आपने एम्प्लॉय कैटेगरी पे, देन क्रिएट, और यहाँ पर मैं सिंपल ही एम्प्लॉय ही बना रहा हूँ, ठीक है। मैं कोई हेड ऑफिस नहीं बना रहा, कुछ नहीं बना रहा, सिंपल मैंने यहाँ पर एम्प्लॉय लिखा और एम्प्लॉय लिखने के बाद जस्ट मैं एंटर करता हूँ और यहाँ पर कोई चेंजेस नहीं कर रहा, सिंपल मैं कैटेगरी में एम्प्लॉय मैंने क्रिएट कर लिया, एस्केप किया। देन उसके बाद फिर एम्प्लॉय ग्रुप, एम्प्लॉय ग्रुप पे मैंने एंटर किया, देन क्रिएट, और यहाँ पर सबसे ऊपर जो कैटेगरी पूछी गई है राइट हैंड पे आपकी कैटेगरी ऑलरेडी दिखाई दे रही है। यहाँ पर अगर आप देखें तो एम्प्लॉय की कैटेगरी दिखाई दे रही है, आप सिंपल उसको क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर आपकी एम्प्लॉय कैटेगरी आ चुकी है। सेकंड ऑप्शन आता है कि आप ग्रुप बनाएं, तो ग्रुप के लिए मैं एक डिपार्टमेंट बना रहा हूं जिसका नाम है परचेज।
मैंने परचेज डिपार्टमेंट किया, अंडर प्राइमरी रखा और एंटर करते हुए उसको सेव कर दिया। इसी तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं वो सारे के सारे ग्रुप में बना सकते हैं। उसके बाद आता है आपका एम्प्लॉय। आपने एम्प्लॉय को क्लिक किया, एंटर, देन क्रिएट। सबसे पहली चीज आती है आपकी कि आप कैटेगरी डिसाइड करें उस एम्प्लॉय की, तो मैं एम्प्लॉय ही कर रहा हूँ कैटेगरी के लिए, ठीक है। और उसके बाद मैं एम्प्लॉय का नाम दे रहा हूँ अमन। अंडर परचेज डिपार्टमेंट आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा राइट हैंड से। देन उसकी डिटेल्स आप फिल करेंगे कि उसका एम्प्लॉय नंबर क्या है, डेजिग्नेशन क्या है, सपोज सेल्समैन है, सेल्समैन डेजिग्नेशन, सेल्स, इसको आप क्योंकि परचेज डिपार्टमेंट में है तो परचेज एग्जीक्यूटिव रखिए, परचेज एग्जीक्यूटिव। देन फंक्शन उसका परचेज न्यू प्रोडक्ट, ठीक है, उसकी लोकेशन सपोज दिल्ली है, ये सारा डाटा उसका फिल कर लेंगे आप। मेल है, क्या उसका डेट ऑफ बर्थ है, फादर्स नेम क्या है, एवरीथिंग आप यहाँ पर फिल कर लेंगे। उसकी पैन डिटेल्स वगैरह, बैंक अकाउंट वगैरह डिटेल्स फाइल करने के बाद एंटर करके सेव कर देंगे। तो ये बन गया आपका एम्प्लॉय। एम्प्लॉय के बाद आपने यूनिट बनानी होती है, यूनिट ऑफ वर्क, ठीक है, यानी आप उसको जो भी पैसा देंगे वो किस चीज को नाप कर देंगे। तो यूनिट ऑफ वर्क में आते हैं, देन क्रिएट। पहली यूनिट बनाई आपने, आवर्स ले लें, एंटर, ठीक है। आवर्स जब आपने लिखा तो उसको हम अगर डेसिमल में चेंज करेंगे यानी मिनट्स में चेंज करेंगे तो डेसिमल नंबर टू होना कंपलसरी है। जैसे कि एक घंटे को सिक्सटी में करते हैं तो टू कर दिया मैंने यहाँ पर। देन मिनट ले लिया आपने, यहाँ भी आप जीरो रख सकते हैं या टू कर सकते हैं, मर्जी आपकी है। देन डे एंटर किया, एंटर करके सेव, ठीक है। और एरो की से आप ऊपर जाएंगे तो टाइप वाले ऑप्शन में आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे जहां पर आप कंपाउंड कर सकते हैं। पहले मैंने सिंपल बनाया, अब मैं कंपाउंड बना रहा हूँ। तो मैंने कंपाउंड को एंटर किया, यहाँ पर डेज लिया और डेज में मैं कन्वर्ट कर रहा हूँ कि मेरे यहाँ जो एम्प्लॉय हैं वो आठ घंटे काम करते हैं। मैंने एट एंटर किया, देन आवर्स एंटर करके सेव कर दिया। उसी तरीके से मैं आवर्स को भी कन्वर्ट कर सकता हूँ और यहाँ पर मैंने आवर्स को कर दिया sixty minutes, enter, then save.
अब उसके बाद आता है आपका अटेंडेंस प्रोडक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर आपने अटेंडेंस प्रोडक्शन को यूज करना है, तो क्रिएट किया अटेंडेंस प्रोडक्शन पे क्लिक,
ये आया था अपने फादर के साथ
पहले आपने बनाया sick leave,
Diwali से पहले आया
enter, under primary रखेंगे, और सिक लीव पर कंपनी पैसे पे करती है क्योंकि कंपनी ने ही अलाउड कर रखी है छुट्टियाँ, तो अटेंडेंस लीव विद पे पर आप एंटर करोगे। दूसरा आता है आपका अब्सेंट, अंडर प्राइमरी रखा आपने और इसको लीव विदाउट पे कर दिया क्योंकि ये छुट्टी एम्प्लॉय ने की है, तो लीव विदाउट पे कर दिया, एंटर करके सेव कर दिया। Then third बनाया आपने ओवर टाइम
अब इसको बंद कर देना
प्राइमरी, ठीक है, और प्रोडक्शन, क्योंकि ओवर टाइम तभी मिलता है जब आपका काम ज्यादा हो रहा हो, यानी प्रोडक्शन हो रहा हो अच्छा खासा, तो आपने प्रोडक्शन लिया और प्रोडक्शन आपका आवर्स और मिनट्स में काउंट होता है, तो मैंने आवर्स में ले लिया। Then इसके बाद आपका ओवर टाइम होने के बाद अगर कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी है,
एक लिखा था अपने अजाब मोहम्मद, हाँ ठीक है।
एक्स्ट्रा एक्टिविटी यानी उसने अपने काम के साथ में कुछ और कंपनी के लिए काम किया है, ठीक है, उसमें कंपनी कुछ उसको रिम्बर्स कर रही है, तो अंडर प्राइमरी और इसको आप यूजर डिफाइन कैलेंडर टाइप डाल सकते हैं, क्लियर। या फिर आप यहाँ पर कैलेंडर का भी एक बना सकते हो, ठीक है। कैलेंडर मीन्स वो कुछ कुछ दिन आता है, मतलब मंडे आ गया है, कभी फ्राइडे आया, कभी कभी किसी दिन आया, तो वहाँ पर आप बना सकते हो। Then primary, और ये भी यूजर डिफाइन कैलेंडर टाइप में आता है, जहाँ पर फिक्स नहीं होता कि वो रोज आएगा या डेली आएगा, वो कभी किसी दिन आया महीने में, तो उसके लिए आप कैलेंडर को डिजाइन करते हैं। Then उसके बाद पे हेड आता है, पे हेड पे क्रिएट किया तो सबसे पहली चीज बनती है आपकी बेसिक सैलरी, आपने बेसिक सैलरी को एंटर किया। Then ये अर्निंग फॉर एम्प्लॉय में आती है, ठीक है। यहाँ पर आपके पास डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शंस हैं, बट सबसे पहली चीज आप देखेंगे अर्निंग फॉर एम्प्लॉय एंटर किया, ये फिक्स होती है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, बेसिक सैलरी, यहाँ पर आप फ्लैट रखें, ठीक है। और कैलकुलेशन पीरियड के अंदर आपको मंथ करना है, मंथ किया, एंटर करते हुए सेव कर दिया। दूसरा आप बना लें एचआरए,
अब गूगल फूड के लिए भी तो करना पड़ेगा सर, एक तो बहुत दिन पहले फीस आ गया।
ठीक है। एचआरए भी आप अर्निंग फॉर एम्प्लॉय में रखें, एचआरए आप वेरिएबल कर सकते हैं या फिक्स कर सकते हैं, कुछ भी आप, it's depend on you. Indirect expense, under indirect expense, ठीक है। और यहाँ पर एज कंप्यूटेड वैल्यू रखें, देन क्योंकि हम एक परसेंटेज के अकॉर्डिंग ही एचआरए उसको प्रोवाइड करा रहे हैं। यहाँ पर आपने ऑन स्पेसिफिक फॉर्मूला रखें, एंटर, देन बेसिक सैलरी, ठीक है। और यहाँ पर आप अमाउंट अप टू ना डालकर सीधा परसेंटेज डालें या वैल्यू डालें। आपने सपोज परसेंटेज डाला और मैं 40% कर रहा हूँ, ठीक है, यानी एचआरए आप बेसिक सैलरी का 40% पे कर रहे हैं। एंटर करके सेव कर दिया। इसके बाद हम ग्रेजुटी ले लेते हैं। ग्रेजुटी, ग्रेजुटी क्या होती है कि जब आप कंपनी को कुछ साल यानी पाँच साल अगर कंपनी को देते हो तो कंपनी आपको कुछ बेनिफिट्स देती है, तो उसको हम ग्रेजुटी बोलते हैं। देन ये ग्रेजुटी अंडर ग्रेजुटी के ही आती है। एंटर किया तो gratuity days of a month is thirty, ठीक है, कंपनी जो भी पे करती है वो थर्टी के अकॉर्डिंग करती है। One to sixty month company कुछ पे नहीं कर रही है आप, यानी पाँच साल तक कंपनी कुछ पे नहीं कर रही। अगर आप कंपनी में पाँच साल से ऊपर जंप करते हैं तो कंपनी आपको हर पाँच साल बाद पंद्रह दिन की सैलरी पे करती है। देन ये करंट लाइबिलिटी होती है आपकी, ठीक है। और set alter income tax detail को आप यस कर सकते हैं, then enter enter then save. इसके बाद आप कन्वेंस बना सकते हैं, कन्वेंस, ठीक है, और इसको भी अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज में रखें, फिक्स रखें। देन ये भी आपका इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है, देन इसको फ्लैट रेट कर दें और ये भी मंथली के अकॉर्डिंग कर दें, एंटर एंटर सेव, ठीक है। तो इस तरीके से आप वन बाय वन सारे बना लें। तो कौन कौन से होते हैं, देखिए मैंने कन्वेंस बनाया, इसके बाद आप ओवर टाइम बना सकते हो, अर्निंग फॉर एम्प्लॉइज, ठीक है, इसको आप वेरिएबल्स रखें, फिक्स की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्ट एक्सपेंस ही रखें, और एज यूजर डिफाइन, इसको यूजर डिफाइन कर दें, क्योंकि ये जितना काम करेगा उसी के अकॉर्डिंग इसको मिलेगा। एंटर सेव। इसके बाद आप बोनस ले लें, बोनस, ठीक है, अंडर बोनस आता है बोनस के ही, ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है, यस, बोनस आ गया आपका, ठीक है। और आप इसको एज यूजर डिफाइन, यानी कंपनी को प्रॉफिट होगा तभी बोनस मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा, या फिर आप ऑन प्रोडक्शन, अगर प्रोडक्शन अच्छा हुआ तो भी कंपनी को आ, मिल सकता है। तो आप इसको simple as user define value ही रखें, क्योंकि ये कम ज्यादा होता रहता है। देन सेव. इसके बाद कुछ एक्स्ट्रा भी होते हैं खर्चे जिन्हें हम वेरिएबल वेरिएबल पे बोल सकते हैं, जो कि काउंट में नहीं आते, आप जस्टिफाई नहीं कर सकते कि कहाँ पर हुआ है रिम्बर्स होते हैं ज़्यादातर। तो आपने सिंबर इसको भी आपने अर्निंग फॉर एम्प्लॉय में ही रखते हैं इसको, या अर्निंग फॉर एम्प्लॉय कभी कभी ये वेरिएबल्स हो जाते हैं, ये भी इनडायरेक्ट होते हैं। एंटर और यहाँ पर आप इसको एज यूज़र डिफाइन रखें एंटर सेव ठीक है। कंपनी प्रोवाइड कराती है फ़ूड एम्प्लॉयज़ को तो आप उसको जो अलाउंस बोल सकते हो तो कैंटीन डिडक्शन के नाम से ले सकते हो आप। ठीक है तो कैंटीन डिडक्शन ये जब डिडक्शन का नाम आ गया डिडक्शन फ्रॉम एम्प्लॉय में आएगा ये एंटर किया आपने। ठीक है, ये इनडायरेक्ट एक्सपेंस ही होता है। हम्म, अच्छा जब हम डिडक्शन करते हैं तो हम इसको करंट एसेट के नाम से जानते हैं, क्योंकि डिडक्शन कर रहे हैं हम, ठीक है एम्प्लॉय की सैलरी से पैसा डिडक्ट कर रहे हैं तो ये करंट एसेट होगा और एज यूज़र डिफाइन वैल्यू होगा एंटर देन सेव ठीक है, उसके बाद हम बोलते हैं कि एक और बनाते हैं सैलरी एडवांस डिडक्शन ठीक है, अब सैलरी एडवांस डिडक्शन का मतलब क्या होता है? सैलरी एडवांस डिडक्शन का मतलब ये होता है कि जो कंपनी का एम्प्लॉय है, उसने कुछ एडवांस में लोन ले लिया है, ठीक है, कुछ पैसा पहले ही ले लिया है, अभी उसने उतना काम नहीं किया बट उससे पहले वो पैसा ले लिया है, तो सैलरी एडवांस डिडक्शन के नाम से हम उसको बना सकते हैं। अंडर आता है ये लोन एंड एडवांस के, एंटर किया, ठीक है, और एंटर करने के बाद जहाँ लोन एंड एडवांस में ही आपने एंटर करना है, देन ये भी एज यूज़र डिफाइंड वैल्यू होता है, एंटर करते हुए सेव कर सकते हो आप। उसके बाद आता है रिम्बर्समेंट, बी और सी रिम्बर्समेंट। रिम्बर्समेंट होता है कि कंपनी के ब्याह पे आपने कुछ पैसा खर्च किया है और आप वो पे कर रहे हो, आ, मतलब कंपनी आपको पे कर रही है, आपने पे कर दिया, पहले आपने पे किया बट आपने क्लेम किया, उसके बाद कंपनी आपको पे कर रही है, दैट इज द रिम्बर्समेंट. तो ये आप डायरेक्टली रिम्बर्समेंट के अकॉर्डिंग ही डाल सकते हैं, reimbursement to the employee, enter, ठीक है, ये वेरिएबल होता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंस होता है कंपनी के लिए, एंटर, ये भी एज यूजर डिफाइंड वैल्यू होता है। चलिए नेक्स्ट अब बात करते हैं जो डिडक्शन में आते हैं, हमारे स्टेचरी डिडक्शन की बात करते हैं। तो सबसे पहले हम पीएफ ही हमारे पास आता है, पीएफ का ही नाम ले लेते हैं और एंटर करते हैं, और यहाँ पर एम्प्लॉय स्टेचरी डिडक्शन, यहाँ पर पीएफ कमांड दे रखी है, एंटर किया, ठीक है। और जब आप पीएफ निकाल, पीएफ बनाते हो तो ये आपका करंट लाइबिलिटी के अंदर आता है, एंटर, और यहाँ पर आपने एंटर किया, देन आपने यहाँ पर भी ऑन स्पेसिफिक फॉर्मूला रखना है, क्लिक किया, बेसिक सैलरी का एंटर, और यहाँ पर भी आप परसेंटेज रखें और 12% कर दें, एंटर करते हुए इसको सेव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका पीएफ बन चुका है। अब अगर आप ईएसआई की फैसिलिटी भी मिली हुई है आपको तो आप ईएसआई बना सकते हैं, ईएसआई, ठीक है। ईएसआई फिर से आपकी अर्निंग स्टेचरी डिडक्शन में ही आता है, एंटर किया, ठीक है। और यहाँ पर एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस आपने एंटर किया, देन ये भी करंट लाइबिलिटी इसके अंदर आएगा आपका, ठीक है। और ये सब कुछ एज इट इज रखना है आपने ऑन स्पेसिफिक फॉर्मूला, ठीक है। और यहाँ पर basic salary and and percentage आपने डाल दिया 1.75, एंटर करते हुए सेव कर दिया। उसके बाद आता है NPS, NPS national pension scheme, आपने इसको लिया, ये भी आप एम्प्लॉय स्टेचरी डिडक्शन में डाला आपने, then tier one national pension scheme के अंदर डाल दिया आपने, देन इसके अंदर जब आपने नेशनल पेंशन स्कीम किया, देन करंट लाइबिलिटीज एंटर करते हुए इसको भी आप एज कंप्यूटेड वैल्यू ले लें, और यहाँ पर भी आपने on specific formula basic salary, ठीक है, यहाँ पर आप एक परसेंटेज डाल दें जो 10% तक हो सकती है, एंटर करते हुए सेव कर दें, ठीक है। सेव करने के बाद अब आप बना सकते हैं प्रोफेशनल टैक्स, जिसे हम पीटी भी बोलते हैं, मैं पूरा ही लिख देता हूँ, प्रोफेशनल टैक्स, एंटर किया, ठीक है। और यहाँ पर आपने फिर से employ statutory deduction enter,
उसका तो फ़ोन यही है।
then आपका ये रहा प्रोफेशनल टैक्स, एंटर किया आपने,
ज़रूर है
ठीक है। और प्रोफेशनल टैक्स को एंटर किया, रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह डाल के आ, आपने इसको करंट लाइबिलिटी में डाला, एंटर, देन ये पीरियड के अकॉर्डिंग होता है, एंटर। और यहाँ पर भी आप चाहें तो एक स्पेसिफिक फॉर्मूला डाल सकते हैं, बट मोस्ट प्रोबेबली हम क्या रखते हैं, ऑन करंट अर्निंग टोटल रखते हैं, क्योंकि अर्निंग पर ही उसका आ, ये स्लैब चार्ज होता है। तो अर्निंग में आपने क्या करना है कि वैल्यू के अकॉर्डिंग कर दें आप तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर वैल्यू के अकॉर्डिंग कर देते हैं, अगर वैल्यू के अकॉर्डिंग नहीं करते तो परसेंटेज के अकॉर्डिंग कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर वैल्यू के अकॉर्डिंग इन सबको डाल रहा हूँ। तो मैंने सबसे पहले वैल्यू के अकॉर्डिंग डाल दिया कि सपोज 5000 का स्लैब है मेरे पास, एंटर परसेंटेज मैं ज़ीरो कुछ भी चार्ज नहीं करूँगा, फाइव थाउज़ेंड से टेन थाउज़ेंड ये मैं एक गैस लगा रहा हूँ, परसेंटेज वन परसेंट चार्ज करूँगा, ठीक है, और इसके बाद पचास हज़ार परसेंटेज मैं तीन परसेंट चार्ज करूँगा, पचास हज़ार से ऊपर जितना भी जाएगा सपोज़ मैं दस परसेंट चार्ज करूँगा। एंटर करते हुए सेव करते हैं इसको, ठीक है। इसके बाद आपने बनाना है income tax, income tax enter. इसके बाद आता है आपने अगेन एम्प्लॉय स्टेचरी डिडक्शन, ठीक है, और यहाँ पर इनकम टैक्स को ही आप सेलेक्ट करें, एंटर, देन आपका ये करंट लाइबिलिटी ही रखें इसको, enter, income tax as per income tax slab, then month, enter करके सेव, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपनी वन बाय वन जो भी पे हेड्स हैं वो वन बाय वन सारे बना सकते हैं। और फिर एस्केप करके बाहर आ जाएं पेरोल इन्फो वाली पे। उसके बाद आपने इनकम टैक्स डिटेल बनाना है। तो इनकम टैक्स डिटेल पे आपने सबसे पहले पे हेड कॉन्फ़िगरेशन करना है। एंटर करोगे, बाय डिफॉल्ट बनी हुई होती है, एक्चुअल वगैरह सारी चीजें इसमें दे रखी होती हैं सारी की सारी, ठीक है। देन डिक्लेरेशन पर आते हैं। तो डिक्लेरेशन में सबसे पहली चीज मेन जो होती है वो होता है हाउस रेंट अलाउंस। आप हाउस रेंट अलाउंस को क्लिक करें, ठीक है, all items, regular tax regime, enter, और इफेक्टिव डेज वन प्रेस किया आपने। डिक्लेयर सपोज आप कर रहे हैं फाइव थाउजेंड कि पाँच हज़ार रुपये मैं रेंट के दे रहा हूँ और यहाँ पर भी पाँच हज़ार रुपये का प्रूफ भी दे रहा हूँ, ठीक है। मेट्रो सिटी या नॉन मेट्रो चॉइस आपकी है, कोई भी ले लें जहाँ पर आप रह रहे हैं। लैंडलॉर्ड का नाम मैंने रवि डिनोट कर दिया, ठीक है, और एंटर करके इसको सेव कर दें। यहाँ पर आप अदर वैल्यू करके एंटर करके सेव कर दें। नेक्स्ट, और जो ज़्यादा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है वो होता है कि आपने single employee multiple component, I repeat single employee multiple component आपने डाला, देन अमन, यानी अब उसका जो पैसा है, ठीक है, वो क्या है कि जहाँ पर वो क्या कर रहा है कि पैसे को कमा रहा है, ठीक है, अपनी कुछ प्रॉपर्टी से पैसे को, ठीक है। तो यहाँ पर जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो आप करेंगे कि सिंगल एम्प्लॉय मल्टीपल कंपोनेंट, आप कुछ भी इसमें मल्टीपल एम्प्लॉय सिंगल कंपोनेंट भी ले सकते हैं। मैं अभी जो यूज कर रहा हूँ वो सिंगल एम्प्लॉय मल्टीपल कंपोनेंट ले रहा हूँ। मैंने क्लिक किया, ठीक है, देन अमन, और यहाँ पर इनकम शो कर रहा है वो अपनी हाउस प्रॉपर्टी से, एंटर किया, इफेक्टिव डेट वन, उसने जो इनकम डिक्लेयर करी है वो डिक्लेयर कर रहा है वो तीन लाख रुपए,
सर इसमें फ़ीस तो दी नहीं
Three lakh then three lakh का ही डाल रहा है। फोर फाइव प्रूफ भी थ्री लाख के दे रहा है। टैक्स पेड कर रहा है गवर्नमेंट अथॉरिटी को चौंतीस सौ रुपये प्रूफ भी चौंतीस सौ के ही लगाएगा। कोई उसका रेंट पर या उसने कोई ईएमआई पर कुछ ले रखा है, उसकी ईएमआई जा रही है बयालीस सौ रुपये एंटर किया तो टोटल जो उसकी अमाउंट बन रही है वो दो लाख तीन हज़ार रुपये बन रही है। बस आपने इस तरीके से एंड ऑफ़ लिस्ट एंटर करके सेव कर सकते हैं। तो ये था आपका इनकम टैक्स डिटेल्स का फॉर्मेट। अब आपने सैलरी डिटेल्स पर क्लिक करना है। आपने सैलरी डिटेल्स पर क्लिक किया, डिफाइन किया, देन अमन, दो चीजें आती हैं, डिपार्टमेंट और नाम। तो आप नाम को सिलेक्ट करेंगे, अभी नाम पर ही वर्क कर रहे हैं। वन प्रेस किया, देन बेसिक सैलरी, सपोज आपने बेसिक सैलरी डाल दी इसकी एक लाख रुपए, ठीक है। देन इसके बाद एच आर ए, और फिर उसके बाद आप कुछ भी डाल सकते हैं, कैंटीन, बोनस, कन्वेंस, कन्वेंस डाल दिया आपने दो हज़ार रुपये, ठीक है। E S I, gratuity, income tax, N P S, over time, P F, professional tax, reimbursement, salary और वेरिएबल पे एंटर करके आपने जस्ट इसको सेव कर दिया। क्लियर? तो ये आपका सैलरी डिटेल्स बन गया। अब यहाँ का फॉर्मेट में लास्ट बनता है वाउचर टाइप। बस वाउचर टाइप पे आपने एंटर किया, देन इसमें आप अल्टर पे आएँगे। अल्टर पे आने के बाद आपने पेरोल को सिलेक्ट करना है। आई रिपीट, इसमें क्रिएट नहीं करना, इसमें अल्टर को सिलेक्ट करके पेरोल पर आना है। आपने एंटर किया, देन पेरोल, और यहाँ पर आप नेम ऑफ क्लास को यूज करेंगे। यहाँ पर आपने लिखा staff salary, enter, end of list, end of list, और यहाँ पर आकर आपने ऑल्ट सी किया, जहाँ पर लेजर नेम आ रहा है वहाँ पर ऑल्ट सी किया, यहाँ पर लिखा आपने सैलरी पेबल,
ऐसा है तो थोड़ा ये ट्वेंटी आवर्स आपने जैसे ड्यूरेशन लिखा है वो
करंट लाइबिलिटी के अंडर डाला आपने, और यहाँ पर यूज फॉर पेरोल को यस करना कंपलसरी है। I repeat, use for payroll को कंपलसरी है यस करना। एंटर करते हुए आप बाहर आ जाए, ठीक है, एंटर देन सेव. तो ये आपका वाउचर बन गया। अब बस जस्ट आपने एंट्री करनी है, और एंट्री करने के लिए आपने पेरोल वाउचर को सिलेक्ट किया, एंटर, देन सैलरी पेबल पर आए आप, ठीक है, देन एम्प्लॉय राइट हैंड पे आ ही रहा है, और ऑल्ट ए कर दिया, जितने भी एम्प्लॉय होंगे सारे आ जाएँगे। ऑल्ट ए करने के बाद आपने स्टाफ सैलरी को सिलेक्ट किया, फिर उसके बाद आप सैलरी को सिलेक्ट करेंगे यहाँ पर, देन डिक्लेयर वैल्यू, ठीक है, और यहाँ पर जो भी डेट है, जैसे सपोज आप एक पाँच दो हजार बीस को यूज कर रहे हैं, ठीक है, वहीं आप फिर इकतीस
बाकी आपने ठीक।
पाँच दो हज़ार बीस को यूज़ कर रहे हैं। Enter then employee all items employee name आपने डाल दिया यहाँ पर देन एंटर तो ये देखिए सैलरी आ गई।
फिर से एक बार हाँ लिख लीजिएगा।
बस आपने एंड ऑफ़ लिस्ट करके एंटर करके सेव करना है। ठीक है? तो ये वाउचर आपका कंप्लीट हो गया। अगर आप रिपोर्ट चेक करना चाहते हैं तो एस्केप करके अगेन गेटवे ऑफ़ टैली पर आ जाएँ और यहाँ पर आकर डिस्प्ले डिस्प्ले में आने के बाद payroll report statement of payroll pay slip single pay slip enter और ये आपकी पे स्लिप आ गई। इसको प्रिंट कर दें ऑल्ट पी से देन यस तो ये आपकी पूरी की पूरी कंप्लीटली पे स्लिप बन गई। तो इस तरीके से आप अपना पूरा का पूरा पे स्लिप बना सकते हैं, पूरा का पूरा पेरोल मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो ये था कंप्लीट टैली के अंदर कि हमने किस तरीके से पेरोल को मैनेज किया, अपने सारे के सारे एम्प्लॉयज़ की सैलरी या सारे के सारे डिपार्टमेंट की सैलरी को कैसे मैनेज किया, कैसे चेक किया और सैलरी आके प्रोसेस में लेके आए। इसके बाद फाइनली आपने पेमेंट करनी होती है, पेमेंट वाउचर।